Hello doctor,
हम्म हम्म hello.
ये आप क्या कर रहे हो? kanda bhajiya? डॉक्टर होके ये भजिया खा रहे हो आप?
क्यों डॉक्टर नहीं खा सकते भजिया?
पर ये तो कितना ऑयली होता है और हेल्थ के लिए अच्छा भी नहीं है, इससे कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है।
तो ठीक है, तो आपको ये डाउट है कि ऑयली है इसलिए नहीं खाना चाहिए, पर मैं तो बोलूँगा आप जैसे लोगों को यही खाना चाहिए।
क्यों?
क्यों? तो चलिए आज हम जानेंगे kanda bhaji आप जैसे लोगों को क्यों खाना चाहिए। सबसे पहली बात तो इसके अंदर क्या है, कांदा। अब कांदा जो है वो लहसुन के बाद वात के लिए सबसे बेस्ट दवा है। ये एक तो गर्म होता है नेचर में और स्निग्ध है। वात क्या होता है? ठंडा होता है,
रुक्ष होता है। हाँ, ठंडा और रुक्ष होता है।
हल्का होता है, तो उसके अपोजिट में कांदा सबसे बेस्ट है।
हाँ,
इसके बारे में कमाल का श्लोक लिखा है, लहसुन अंतरम वायु हो पलांडु परम औषधम। पलांडु मतलब कांदा। लहसुन के बाद वायु के लिए कोई सर्वश्रेष्ठ दवा है तो वो है कांदा या फिर प्याज। ठीक। फिर इसका एक और फायदा बताते हुए आयुर्वेद में बोला है बल्य। बल्य मतलब ये ताकत बढ़ाने का काम करता है। ठीक है। अब आप बताइए भजिया बनाने के लिए क्या क्या लगता है?
प्याज लगता है, चने का आटा लगता है।
हम्म हम्म
हम टेस्ट के लिए थोड़ा सा उसमें नमक, मसाले, जैसे अजवाइन भी डाली जाती है इसमें, और पानी डाल के उसका घोल मतलब बनाया जाता है, फिर उसे फ्राई किया जाता है तेल में।
हम्म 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 तो पहली बात तो कांदे के फ़ायदे आपको पता चल गए कि वात के लिए बेस्ट है, ताकत बढ़ाने का काम करता है, और वायु रिलेटेड कोई भी तकलीफ है, जोड़ों का दर्द हो, वजन बढ़ाना हो, गैस हो, स्किन ड्राई हो, कुछ भी हो, कांदा चलेगा। अब दूसरा आइटम है बेसन। बेसन वैसे कफ पित्त पे अच्छा काम करता है, बट बेसन कई बार वात बढ़ा देता है। तो ये भजिया बनाने के लिए हम तेल यूज़ करते हैं तो उसका टेंशन ख़त्म। अब इसमें एक और मेन चीज़ यूज़ होती है, वो है नमक। नमक की जब आप आयुर्वेदिक प्रॉपर्टी पढ़ेंगे तो नमक जो है वो हमारे शरीर में वो भी वायु को कम करने का काम करता है। छह रस होते हैं, मीठा, खट्टा, नमक, तीखा, कड़वा, कसैला। उसमें से जो मीठा, खट्टा और नमक है वो वात को कम करने का काम करता है। तो नमक, सेंधा नमक यूज़ किया तो और अच्छा। बेसन हो गया, कुछ मसाले आप डालते हो जो कि गर्म होते हैं, वो भी वायु पे काम करता है। और फिर आप इसको किस में तलते हैं?
तेल में।
तेल में। और तेल क्या होता है? गर्म होता है, ठंडा होता है?
गरम होता है,
मोस्टली सारे तेल गर्म होते हैं, चिकने होते हैं। वायु क्या है, गर्म की ठंडा?
ठंडा,
वायु हल्का है कि भारी है?
हल्का है,
हल्का है। तो तेल भारी होता है, चिकना होता है, गर्म होता है, तो इसलिए तेल वायु के लिए परम औषधि बोला है। तो वायु रिलेटेड कोई भी तकलीफ हो, ठीक, उसमें आप किसको पका के खा रहे हो? नमक डाला हुआ, मसाला डाला हुआ कांदा। कांदा क्या है?
गरम है,
भारी है कि हल्का है?
भारी।
भारी है। और लहसुन के बाद सर्वश्रेष्ठ दवा कौन सी है वात के लिए?
कांदा।
कांदा। तो जब आप कांदे की भजी खाते हैं ये वायु को कम करेगा, आपके शरीर में ताकत देने का काम करेगा। वायु रिलेटेड जो भी तकलीफ है, अब आप जैसे जो दुबले पतले लोग हैं, खास करके जो बारिश के मौसम में या ठंडी में जिनको बहुत तकलीफ होती है, ठीक है, ठंडी बहुत लगती है, जोड़ों में दर्द होता है, स्किन ड्राई हो जाती है, बाल झड़ने लग जाता है, पेट में गैसेस होता है, क्रैम्प होता है, जोड़ों में दर्द होता है, वेट लॉस होता है, ठंडी बर्दाश्त नहीं होती, ऐसे पाँच सौ पच्चीस तकलीफ़ें आप लोगों को होती है।
हम्म हम्म। हाँ। हाँ। हाँ।
आप लोग को क्या चाहिए? कुछ स्वादिष्ट चाहिए जिससे वेट गेन हो, जिससे ताकत मिले, तो कांदे का भजी खाइए फिर।
हाँ। हाँ।
तो कांदे की भजी की अगर आप आयुर्वेदिक प्रॉपर्टी देखेंगे तो ये ताकत बढ़ाने का काम करती है, वायु को कम करने का काम करती है, ये नेचर में गर्म है, चिकनी है। तो ठंडी के मौसम में अगर कोई एक टॉनिक, खास करके आप जैसे जो वात वाले लोग हैं या जिनको वायु की, हवा की तकलीफ होती है, उसके लिए ये सबसे बेस्ट कॉम्बिनेशन। हाँ, हम जैसे लोगों के लिए वैसे उतनी अच्छी नहीं है क्योंकि हम ऑलरेडी फैले हुए लोग हैं, पित्त वाले लोग हैं, बट कभी कभार तो चीटिंग चलती है। तो ये आप भी कांदे की भाजी खाइए और वात कम कीजिए।
ठीक है।